जेहिंद प्यारेमित्रों आपके अपनी यूटूब चैनल आर र क्लासेस में आप सभी का स्वागत जैसे कि हम सभी लोग बात कर रहे थे जो है लिमिट फिट ट्रॉलेंस जो एमसी क्यूब कोस्टन्स के बारे में हम लोग डिसकेशन कर रहे थे यह सारे एमसी क्यूब निकल एक्साम के लिए जी बहुत ही महत्पून कोस्टन्स हैं यहन कोस्टनों की अगर हम बात करते हैं तो यह हमारे ट्रेड जो होते हैं फिटर फिटर टर्नर टर्नर मचीनिस्ट मचीनिस्ट इस में और जो मेकंकल ट्रेड होते हैं उन मेकंकल ट्रेडों के लिए बहुत ही महत्पून कोस्टन्स है आच चलिए हम अपने कोस्टन्स को जो है स्टार्ट करते हैं जैसे कि हमने पिछली क्लास में देखा था 50 questions तक देखा था आज से हम लोग जो उसी questions को review करेंगे उसके बाद सो हम आगे से जो है discussion करेंगे जो है हमारा question है 50 number fitting parts के बीच रखा जाने वाला अंतर dash होता है फिटिंग parts के बीच जान बूच कर रखे जाने वाला अंतर dash होता है option है अधिक्तम limit, next option है new time limit, next option है allowance, next option है tolerance इसे हम लोग क्या कहते हैं, allowance कहते हैं, जो fitting parts के बीच जान बूच कर रखे जाने वाला अंतर होता है इसे हम लोग क्या कहते हैं, allowance कहते हैं, allowance कहते हैं, इसका right answer हो जाएका option number 6 अगर हम allowance की बात करते हैं तो यह हमारा allowance क्या होता है allowance की बात करते हैं जब किसी निर्धारित क्या होती कि जब कोई fit को निर्धारित करने के अमसार क्या करते हैं दो पार्टसों को बना कर मिलाया जाता है दो पार्ट्सों को अगर हम मिला कर बनाते हैं तो इन पार्ट्सों में के माप में जान बूझ कर कुछ अंतर रखा जाता है उसी कहम लोग क्या कहते हैं एलाउंस कहते हैं, next question है 51 number questions देखते हैं, हमारा 51 number question है, whole basis पधधत में male इस्थिर रहता है या female, जो whole basis पधधत ही होती है, पद्धत इमें male इस्थिर रहता है या female देखते हैं इसका option है एं शाप्ट size इस्थिर रहता है whole में allowance देते हैं Next option है, whole इस्थिर रखा जाता है, रखकर साफट में allowance देते हैं, Next option दोनों की size स्रमान रखते हैं, Next option उप्रोक नमेशे कोई नहीं, जो whole basis पद्धत में male इस्थिर रहता है या female, हमें इसमें बताना है कि जो whole basis पद्धत होती है, इसमें हमें किसको इस्थिर रखा जाता है इसका right answer हो जाएगा option number B जो whole basis इस्थिर पद्धत में हम लोग क्या करते होल को इस्थिर रखकर शाप्ट में allowance देते हैं इसका right answer हो जाएगा option number B B is right answer इसका right answer हो जाएगा option number B अगर यही हमारा यहां soft basis पध्धत् happens पोच्ता मेल उस्तिर रहता है या मेल विश्घ होनाथ ही मैल यह स्तिर रहता है या मेल रहता है मेल रहता है हैं इसका right answer हो जाएगा option number B next question देखते हैं 52 number question है हमारा 52 number question की बात करते हैं hole के सबसे बड़े map और shaft के सबसे छोटे map के अंतर को क्या कहते हैं अगर hole हमारा बड़ा है और shaft हमारा चोटा है उसके बीच के अंतर को हम लोग क्या कहते हैं इसका right answer हो जाएगा option number C अधिक्तम allowance कहते हैं C is right answer अधिक्तम allowance कहते हैं जो hole के सबसे बड़े map और shaft के सबसे छोटे map के अंतर को क्या कहते हैं इसको हम लग क्या कहते हैं अगर हम अधिक्तम allowance की बात करते हैं allowance हमारी two types की allowance होती है allowance की बात हम लोग करते हैं allowance अगर हम allowance की बात करते हैं तो allowance हमारा जो हर टू टाइप्स के allowance होते हैं एक होता है हमारा अधिक्तक्तम allowance अधिक्तम allowance एक होता है हमारा सुह न्यूंतम एलाउंस एलाउंस हमारे जो है टू टाइप्स के एलाउंस होते है एक अधिक्तम एलाउंस एक हमारा क्या होता है न्यूंतम एलाउंस allowance जो हमारा क्या करते है अधिक्तम allowance होता है अधिक्तम allowance में हमारा क्या होता है hole की upper limit जो hole होती है जो हमारे अधिक्तम allowance के अगर हम बात करते है तो first number के इसमें जो हमारा hole होता है hole की जो tolerance दी रहती इसमें जो tolerance दी रहती कि उसमें सबसे जादे वाली ट्रालियंस को हो में क्या करना होता है होल की एपर लिमिटो होल की अपर लिमिट और साब्ट की जो होती है यह होती है हमारी क्या होती होती है जो अधिक जावब का साइच्ट दिया है माल है से हम बार टॉल्न का जो लिम इंग इस देख़ते है घिंए इसमें हमारा टॉल्रेंस क्या दिया गया है, जो हमारी सबसे अधीक टॉल्रेंस होगी, अगर मान लिजे हमारी जो अधीक लुवर लिमिट होती है, होल की जो हमारी अपर लिमिट है, इसमें हम बात करते हैं, अगर मान लिजे हमारी इसमें टॉल्रेंस प्लस में दी गई, 0.00 0,3 और माइनस 0,0,1 दीगे तो इसमें जो अपर लिम्मित हो जाए गी कीज में जो सबसे बड़ी टॉलेंस होगी उसको कँर दिमित्क होगी तो इसमें सबसे चोटी वाली टॉलेंस को क्या कर देंगे घटा देंगे इसके वीच के दो अंतर होती है इसे को हम लोग क्या कहते हैं एलाउंस कहते हैं और जो हमारी क्या कहते हैं दूसरी होती है हमारी नियुनतम इलाउंस की बात करते हैं नियुनतम इलाउंस हमारी का होती ही कि जो होल की लोवर लिमिट होती है इसमें जो है क्या कहते है अधिकतम इलाउंस में क्या लिमीट और क्या होती है साब्त की क्या होते जाती है साब्त की जो है अपर लिमीट साप्ट की अपर लिमिट जस्ट उल्टा हो जाता है अगर अपर लिमिट है तो हमारी अपर लिमिट में क्या होती है जो अधिक्तम एलाउंस होता है अधिक्तम एलाउंस में क्या होता है कि हमारे जो होल की अपर लिमिट और sharp की lower limit होती है और जो new time allowance होता हो whole की lower limit और sharp की upper limit जो है होती है इस प्रकार से जो है lower limit और upper limit को जो है ज्यांत कर सकते हैं next है हमारा next question है हमारा 53 number questions देखते हैं clearance fit कैसे रखा जाता है clearance fit हमारा कैसे रखा जाता है option है अधिक धनात्मक next option है रिणात्मक next option है उपरोक्त दोनों next option है उपरोक्त में से कोई question number हमारा 53 number है clearance fit कैसे रखा जाता है clearance fit कैसे रखा जाता है clearance fit हमारा धनात्मक रखा जाता है इसका right answer हो जाएगा, option number A, clearance fit जो है, हमारा धनात्मक रखा जाता है, A is right answer, clearance fit हमारी जो है, धनात्मक रखी जाती है, next question देखते हैं, question number 54 number question देखते हैं, 54 number question है, 18 grades of fundamental tolerance in BIS system are so as, BIS प्रणाली में 18 कोट का आधार भूत tolerance को प्रदर्सित किया जाता है, जो tolerance की 18 grade होती है, उसको हम जो है कैसे दर्साते हैं, option है, A number it01, i2, it0.it16, next option है, it1.it18, next है, it0.it1.it17, next option है, it01.it0.it1.it17, जो tolerance की हमारी जो 18 grade होती है, इसको हम लोग कैसे प्रदर्सित करते हैं, इसका right answer हो जाएगा, option number A, A is right answer, it01, it0, it01, it02, it03, इस प्रकार से जो हम, it16 से प्रदर्सित करते हैं, इसका right answer हो जाएगा, option number A, A is right answer, next question देखते हैं, question number 55 number question है हमारा, 55 number question देखते हैं, in the whole basis system of limits and fit, छिद्र आधार प्रणाली में, शीमा एवं fit क्या है, शीमा एवं fit जो है, क्या होती है, option है, the whole size is kept varying and soft is very construct, छिद्र का आपम बदलता रहता है, और soft आपम इस्तिर रहता है, next option है, छिद्र का आपम इस्तिर रहता है, यवं soft का आपम बदलता रहता है, next option छिद्र आधार प्रणाली जैसे कुछ भी नहीं, next option है, उपरोक मेंशे कोई नहीं, इसका right answer हो जाएगा, option number B, the whole size is constant, whole size हो है, इस्तिर रहता है, and soft size is varied, क्या है, soft size हो है, बदलता रहता है, इसका right answer हो जाएगा, option number B, छिद्र आधार प्रणाली में, सीमा वफिट होती है, छिद्र आधार प्रणाली में, whole में, अब क्या होती है, in whole, in the whole basis system of limits and fit, limits और fit में जो है, whole की पद्धत क्या होती, इसमें जो है, चिद्र हमारा क्या होता है, कि स्थिर रहता है, एवं, soft जो है, बदलता रहता है, इसका right answer हो जाएगा, option number B, B is right answer, next question देखते हैं, अगला question है हमारा, अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगें, तो चैनल परना है, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेर करना न भूले, next question हमारा 56 number question, for internal threading the whole diameter to be dealing before threading operation is equal to, आंतरिक धारियों के लिए धारियों प्रचालन से पहले छेद्र का व्यास dash शमान होना चाहिए, हमें क्या कहते हैं कि जो internal threading हम कहते हैं, internal threading में क्या कहते हैं, whole diameter में drilling, drilled before threading, drill करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, तो operation is equal, क्या operation जो हैं बराबर होते हैं, आप्षन है, major diameter, बड़ा ब्यास, next option है, minor diameter, लग ब्यास, next option है, effective diameter, वास्तिविक ब्यास, next option है, arrange average diameter, और सत्वियास, इसका right answer हो जाएगा, option number B, लग ब्यास, major diameter, is right answer, इसका right answer हो जाएगा, option number B, यह जो आंतरिक धार्यू जो इंटर्नल थ्रेडिंग के लिए थ्रेडिंग प्रचालन से पहले छेद का व्यास क्या होता है छोटा होता है इसका राइट अंसर हो जाएगा आप्शन नमबर A, sorry B, B is right answer Next question देखते हैं Question number 57, number question A transition fit provides एक transition fit dot उपलब्द कराता है एक transition fit उपलब्द कराता है Transition fit के बारे हमें व्यात करना है कि transition fit जो हमारा क्या उपलब्द कराता है Option है always clearance, सदें clearance Next option always interference, सदें interference Next option है sometimes clearance and sometimes interference कभी-कभी clearance और एवं कभी-कभी interference Next option है none of the above उप्रोप कमेशे कोई भी नहीं इसका right answer हो जाएगा option number C C is right answer, इसका right answer हो जाएगा option number C एक transition fit कभी-कभी clearance एवं कभी-कभी interference उपलब्द कराता है कभी-कभी clearance, कभी-कभी interference उपलब्द करवाता है इसका right answer हो जाएगा option number C अगर हम transition fit की अगर हम बात करते है तो जो हमारा trollence fit होता है, इसमें trollence होती है इसमें trollence की अगर बात करते है जो हमारी transition fit होती है transition fit में क्या होती है? जो हमारी क्या होती है, कि दो पार्ट्स यह तो transition fit में क्या होती है कि यह तो हमारी जो tolerance जो दी जाती है, उनके माध्यम से allowance धनात्मक तथा रिनात्मक हो सकता है, इसमें जो allowance रखा जाता है, यह धनात्मक या रिनात्मक हो सकता है, होता है, clearance fit होता है, अगर जब हमारा क्या होता है, कि जब धनात्मक होता है, धनात्मक होगा तो यह हमारा clearance fit होगा और जो रिनात्माख होता है तो रिनात्मा क्या होता है interference fit होता है interference fit होता है अगर जो हमारी transition fit के अगर बात करते है transition fit transition fit में क्या होती ही या तो हमारी धनात्माख होगी transition fit में या तो हमारी चाह पती है। तेंजीरिन फित होता है अगला कोस्टन है मोरा इसम्रा फिर्टी एट नंबर फिर्टी एक डियर्ट नंबर का परिणाम किस फिट में होता है या हमारा किस फिट से संबंधित है इसमें क्या करते हैं इसमें हमारा किस फिट को दर्साया गया है कि ओइसर स्टी को आप संब्रान किस फिट को आपिनेवास इसमें इसमें इसका हम लोग थोड़ा वियस्तार देखते हैं इसका राइट अंसल नियुक करना में H7 by P6 का परिणाम क्या whole बड़ा है soft जो हमारा छोटा है इसको हम क्रोटाउन से fit करेंगे interference fit कहते हैं इसका right answer हो जाएगा option number B अगर हम बात करते हैं clearance fit की अगर हम बात करें clearance fit की बात करते हैं clear transfer fit अगर हम clearance fit की बात करते हैं तो हमारा clearance fit क्या होता है इसमें hole होता है हमारा क्या होता है छोटा होता है hole जो हमारा क्या होगा ये hole मान लिजिए हमारा piece H6 हो जाए और soft हमारा क्या होता है soft हमारा जो है इसमें बड़ा हो जाएगा ये soft जो है बढ़ा हो गया, Chोटा हो गया, और spontaneous fit कहते ह są और transition fit के अगर हम बात करते हैं तो हमारा transition fit होता है और हम transition fit की बात करते हैं, next है हमारा first हमारा clearance fit, 2 हमारा transition fit अगर हम जो है transition fit की बात करते हैं इसमें जो है दोनों पार्ट्सों में tolerance इस प्रकार दीता जाती है इसमें क्या होती है कि इसमें धनात्मक और रिनात्मक दोनों हो सकते हैं इसमें हम बात करते हैं जो देखते हैं जो हमारी transition fit होती है क्या होती है कि इसमें एक दूसरे को जो tolerance होती है इसमें एक दूसरे को क्या करती है एक overlap करती है यह होती है हमारी transition fit होती है और जो हमारा interference fit होता है interference fit कि अगर हम बात करते हैं तीसरा जो हमारा होता है क्या होता है कि interference fit होता है इसमें क्या होता है कि साप्ट का साइज होता है साप्ट का साइज हमेशा होल साइज से बड़ा होता है इसमें हमारा क्या होता है कि साप्ट जो है हमारा साप्ट जो है बड़ा होगा और जो है होल साइज से बड़ा होता है इसमें जो है हमारा साप्ट इसमें भी क्या होता है कि हमारे जो होल साइज होता है यह छोटा होगा और साप्ट साइज भी हमारा क्या होगा कि बड़ा होगा इसी को हम लोग क्या कहते हैं interference fit कहते हैं interference fit कहते हैं इसको हम लोग क्या कहते हैं interference fit कहते हैं आगे हम लोग देखते हैं next question है हमारा इसमें question क्या था है h7p6 का परिणाम fit से होता है इसमें क्या होता है कि whole size से बड़ा होता है h7 whole size जो हमारा बड़ा होगा और sharp size हमारा छोटा होगा इसको हम लोग क्या कहते हैं interference fit कहते हैं next question है हमारा अगला question देखते हैं question number 59 question देखते हैं next question है 59 number questions देखते हैं in a whole and soft tolerance system small letters indicates fundamentals division option एक छिद्र और soft tolerance प्रणाली में छोटे अच्छर mole ब्यतिक्रम टेश अंकीत रहता है इसमें हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा whole छिद्र होता है और जो हमारा soft होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं किस अच्छर से जो हम डिनोट करते हैं छोटे अच्छर से ब्यतिक करते हैं छोटे अच्छर से जो हम लोग क्या करते हैं किसको जो हम प्रदर्शित करते हैं अप् apparatus है ए चिद्र और होसे बहुत ये अगर हम बात करते हैं एक चिद्र और हुआफ्ट wichtig क्रण अंकित रहता है यह हम लोग क्या करते हैं जो छोटे अच्छर से हम लोग क्या करते हैं साफ्ट को प्रदर्सित करते हैं अगर यहीं कोस्चन बदल कर क्या कर देता है बड़े अच्छर कर देता है तो हम लोग क्या करते हैं होल को इसी से प्रदर्सित करते हैं यहां छोटे अच्छर है तो इस सेक्स नंबर कुस्चटन की और चलते हैं ऐस्य को एच नाइन डी-9 होता है कि सर्भ होता है इसमें सलफ और षenser इंग दहुत है एक चोट आधारित फिट अथो पुल भी हो सकता है नेक्स्ट एप्षन्नि इनमे इसका राइट एंसर हो जाएगा अप्शन नमबर A, A is राइट एंसर एक छिद्र आधारित फिट, फिट जो है इसका राइट एंसर हो जाएगा अप्शन नमबर A, एक छिद्र आधारित फिट, इसमें क्या है तो कि जो हमारा होल है, होल भी बराबर और साप्ट भी हमारा बर प्राबर रहे तेसे हम लोग क्या करते हैं एक छिद्र आधारित फिट कहते हैं हैं नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं 61 नमबर कोस्चन है हमारा एक आधार साफ्ट होती है जिसका एक आधार साफ्ट होती है जिसका आप्शन है निमने विचलन सुन्न होता है नेक्स्ट आप्शन निम्ना और उपरी विचलन सोनने होते हैं नेक्स्ट आप्शन है इन में से कोई नहीं एक साफ्ट आधारित होता है जिसका उपरी विचलन सोनने होता है इसका राइट अंसर हो जाएगा आप्शन नंबर B B is right answer जो साप्ट आधारित एक साप्ट आधारित एक आधार साप्ट होती है है जिसका उपरी विचलन सून होता है B is right answer इसका right answer हो जाएगा option number B next question देखते हैं 62 number question है हमारा 62 number question देखते हैं मोलभूत छिद्र होल एवा मोलभूत साप्ट के उच्च निमने भीचलन क्या होते हैं जो साप्ट का उच्च विचलन और क्या कहते हैं होल का इसमें दिया क्या है मोलभूत छिद्र जो हमारे छिद्र और मोलभूत साप्ट के उच्च विचलन और निमने भीचलन को क्या कहते हैं option है नियुन्तम या अधिक्तम नेक्स्ट आप्षिन अधिक्तम या अधिक्तम नेक्स्ट है सोन या सोन नेक्स्ट आप्षिन नियुन्तम या नियुन्तम इसका राइट एंसर हो जाएगा आप्षिन नमबर सी सोन या सोन इसका राइट एंसर हो जाएगा आप्षिन नमबर सी सी इ बिचलन होता है क्या होता है कि हमारा जो है सून होता है इसका राइट अंसर हो जाएगा आप्शन नंबर सी नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं अगला कोस्चन है हमारा 63 नंबर कोस्चन है बिचलन डेस होता है क्या होता है बिचलन डेस होता है अप्शन ए सून रिनात्मक या धन रिनात्मक विचलन होता है शून रिनात्मक धनात्मक इसका राइट एंसर हो जाएगा आप्शन नमबर ए ए इस राइट एंसर जो हमारा विचलन होता है यह सोन भी होता है रिनात्मक में होता है धनात्मक में होता है इसका राइट एंसर हो जाएगा option number a is right answer अगर हम बिचलन की बात करते हैं तो हमारे बिचलन क्या होता है basic size ताथा actual size के अंतर को divisional division बिचलन कहते हैं जो हमारा soft job job की जो basic size होगा और जो actual size हो उसमें जो अंतर रखा जाता है तो उसी खुम लगते हैं विचलन कहते हैं विचलन जो हमारा सून निधनात्मक रिनात्मक तीनों होता है next question देखते हैं अगला question है हमारा 64 number question है name the fit in which the soft is cloded below the room temperature unit until in it info the hole the assembly is allowed a 10th temperature room question है हमारा fit का नाम बताइए जिसमें साप्ट को कमरे के तापमान से नीचे सीतल किया जाता है सीतल जो है कमरे के तापमान से नीचे ठंडा किया जाता है जब तक कि वह छिद्र में fit हो जाए फिर कमरे के तापमान को की लिए समा कलन की अनुल होती है ता कमरे के अदल को क्रापट करने के लिए हमें क्या होती ही कि आप्शंव शना कि प्रेश फिट बाई expression, विश्तारण का प्रेश फिट, next option है, प्रेश फिट बाई shrinking, सिकोड का प्रेश फिट, next option हर्टोलिक प्रेश फिट, दरव चालिद प्रेश फिट, next option नन आप दीस उफरोक्टमेश कोई नई, question है हमारा fit का नाम बताए जिसमें shaft को कमरे के तापमान से नीचे सीतलन किया जाता है जो कमरे का तापमान होता उससे नीचे जो है ठंडा किया जाए जब तक वह चिद्र में fit हो जाए फिर कमरे के तापमान को प्राप्त करने के लिए जो हमारा पहले काता अपमान था कमरे को उसकी अनुमत होता है या प्रेस फिट बाई एक्सप्रीशन जो विश्तारन प्रेस फिट होता है इसका राइट एंसर हो जाएगा आप्शन नमबर A A is राइट एंसर इसका राइट एंसर हो जाएगा आप्शन नमबर A नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं अगले कोस्चन का आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में सो है कमेंट करके बताना है इसका राइट एंसर क्या होगा नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो है अगले कोस्चन से जो है इसके बात कोस्चन से जो है स्टार्ट करेंगे नियुन्तम सीमा एवं बुनियादी आकार के बीच के अंतर को डेश के रूप में जाना जाता है इस questions का answer जो है comment box में आपको जो है comment करके बताना है अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो चैनल पर नए है तो चैनल लाइक और सब्सक्राइब शरूर करिएगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें धन्यवाद